हेलो बच्चा party, hope you all are doing great. तो जैसा कि हमने अपनी लास्ट क्लास में चैप्टर वन कंप्लीट किया था, अब हम स्टार्ट करने वाले हैं चैप्टर टू। इन केस आपको चैप्टर वन के किसी भी टॉपिक में या किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट है तो आप वो पूछ सकते हो। I will try my level best to clear all your doubts. और हाँ, अगर आपको S M that is strategic management से रिलेटेड भी क्लासेस चाहिए या कोई पर्टिकुलर टॉपिक में एक्सप्लेनेशन चाहिए तो आप बता देना, I will try to explain that. And if you all want then we can have a Telegram channel और Instagram चैनल, जैसा भी आप लोगों को सुटेबल हो बताना, I will make one. So let's start chapter two. तो जैसे कि हम चैप्टर वन में पढ़ के आए हैं nature, scope and objectives of audit, that is हमने Audit क्या होती है एक थॉरो मतलब ओवरव्यू समझ लिया है कि Audit में ये ये चीज़ें करनी होती है, इस तरीके से करनी होती है, हम Audit क्यों करते हैं, उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, दैट इज़ SA 200, हमने वो सब पढ़ लिया है। अब हम पढ़ेंगे उस Audit को परफॉर्म करने के लिए क्या करना होता है, audit strategy, audit planning and audit programme. This chapter is really important क्योंकि आगे आप जितने भी चैप्टर्स पढ़ने वाले हो उसमें आप कुछ चीज़ें पढ़ेंगे, कुछ स्टैंडर्ड्स पढ़ेंगे कि आपको एक पर्टिकुलर चीज़ एग्जामिन करनी है तो आप क्या-क्या तरीक़ों से कर सकते हो। तो आप चैप्टर टू में सीखोगे कि आपको कैसे डिसाइड करना है कि हमें कौन सा एक्टिविटी, कौन सा स्टैंडर्ड परफॉर्म करना है। दैट इज़ आप यहाँ सबसे पहले सीखोगे प्लानिंग करना। सो लेट्स स्टार्ट। एक छोटा सा ओवरव्यू देख लेते हैं। Planning and audit involves establishing the overall audit strategy, developing an audit plan. आप एक Audit को प्लान क्या के बेसिस पे करोगे? मतलब ऐसा थोड़ी है आपके पास कोई कंपनी आई, उसने बोला हमें Audit करानी है और आप प्लान करने बैठ गए, हम इतना इतना चीज़ कर देंगे, ऐसे ऐसे कर देंगे, हो गया। नहीं, पहले आप स्ट्रेटजी सेट करोगे, audit strategy. अब ये audit strategy हमें क्या बताती है? S T D, that is scope, timing and direction of audit. उस पर्टिकुलर कंपनी के लिए हमारी स्कोप क्या है, हमें क्या क्या चीज़ें करनी है और क्या नहीं करनी है। टाइमिंग, कितने टाइम के अंदर Audit ख़त्म करनी है, किस डायरेक्शन पे Audit करनी है, कौन से प्रोसीजर करने चाहिए। जब आपको टाइमिंग पता होगा, इतने टाइम लिमिट के अंदर करना है, इतना रिसोर्स हमारे पास है, हम ज़्यादा से ज़्यादा उस कंपनी में जाके इतनी चीज़ें कर सकते हैं, हमारा स्कोप इतना ही होगा, तो उसके बेसिस पे आप प्लान बनाओगे ना। तो प्लान करने का हमारा सबसे पहला स्टेप होता है establishing the overall audit strategy and then developing an audit plan. आप इस स्ट्रेटजी के बेसिस पे प्लान बनाएंगे। So what does planning and audit involves? Planning and audit involves establishing the overall audit strategy, जिससे हमें स्कोप, टाइमिंग एंड डायरेक्शन पता चलता है, एंड देन उसके बेसिस पे developing an audit plan.
अब प्लान कैसा होना चाहिए? आप कुछ भी प्लान उठा के तो नहीं बनाओगे ना, आपको टाइमिंग पता है, बस आपने दस स्टेप्स सोच लिए, हम पहले ये प्रोसीजर करेंगे, ये प्रोसीजर करेंगे और ये इतने दिन के अंदर तो हो ही जाएगा। ऐसे तो प्लानिंग नहीं होती ना। The auditor should plan his work to enable him to conduct an effective audit in an efficient and timely manner. हम जो प्लान बनाएंगे ना Audit का, वो इफेक्टिव भी होना चाहिए और एफिशिएंट भी होना चाहिए। Now what does this two words mean? बहुत लोगों को ना इसका मतलब नहीं समझ में आता। इफेक्टिव होना मतलब अपने डिज़ायर्ड आउटकम को अचीव करना। फॉर एग्जांपल हमें Audit में क्या चाहिए? रिजनेबल अश्योरेंस चाहिए, एकदम एब्सोल्यूट अश्योरेंस नहीं चाहिए, रिजनेबल। फॉर एग्जांपल मान लो आपको नाइन्टी परसेंट अश्योरेंस चाहिए, तो आपकी Audit की प्लानिंग ऐसी होगी कि जब आप प्रोसीजर परफॉर्म करो तो आपको नाइन्टी परसेंट तो अश्योरेंस मिले। अगर मिल रही है तो वो आपकी Audit कहलाएगी इफेक्टिव Audit. नाइन्टी नहीं भी तो एट्टी नाइन, एटी एट, मतलब उस नाइन्टी के तो एटलीस्ट इतने पास कि वो इफेक्टिव कहला सके। वहीं एफिशिएंट का मतलब है सही रिसोर्सेज को यूज़ करते हुए। अब क्योंकि आपको चाहिए नाइन्टी परसेंट श्योरिटी, तो मान लो आपको फ़ीस मिल रही है एक्स और आपने उसे अपनी Audit ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए पैसे, रिसोर्स जो भी है सब लगा दिए टू एक्स, तो आपकी Audit इफेक्टिव तो हो जाएगी, पर क्या एफिशिएंट होगी? आपको मान लो फॉर एग्जांपल आपको मिल रहा है किसी चीज़ को करने के लिए एक हज़ार, पर आप उसमें खर्च कर रहे हो बारह सौ, पंद्रह सौ, दो हज़ार, तो दैट इज़ नॉट एफिशिएंट। तो हमें प्लानिंग ऐसी करनी चाहिए कि हमारी Audit इफेक्टिव भी हो, एफिशिएंट भी हो और टाइमली मैनर में हो, टाइम के अंदर ख़त्म होनी चाहिए। इन सिंपल वर्ड्स एफिशिएंट का मतलब होता है ना किसी काम को सही तरीके से करना, और इफेक्टिव का मतलब होता है एक्यूरेट काम करना। अब जस्ट बिकॉज आप कोई काम सही कर रहे हो, फॉर एग्जांपल मान लो आप कोई इन्वेस्टमेंट बैंक या इन्वेस्टमेंट कंपनी में गए हो उनकी Audit करने, अब आपको वहाँ पे चेक करना है उनका बैंक स्टेटमेंट और आप बैठ के वहाँ पे कैश चेक कर रहे हो, उनका कैश गिन रहे हो। अब आप कैश बहुत परफेक्ट वे पे गिन रहे हो, कोई मिस्टेक नहीं हो रही, आप काम एफिशिएंट कर रहे हो, आप करेक्ट वे में काम कर रहे हो, पर क्या वो काम एक्यूरेट है आपकी Audit के लिए, क्या वो सही है? नहीं। तो इफेक्टिव मतलब होता है एक्यूरेटली कोई काम करना और एफिशिएंट मतलब होता है करेक्ट वे में उस काम को करना। I hope you all are clear with this. So the auditor should plan his work to enable him to conduct an effective audit in an efficient and timely manner. Next, plans should be based on knowledge of client's business. अब Audit की प्लानिंग कैसे करोगे, उसका आपको स्कोप, टाइमिंग और डायरेक्शन पता कैसे चले? पहले आपको ये तो पता होना चाहिए क्लाइंट काम क्या करता है, किससे किससे डील करता है, कैसी इंडस्ट्री में है।
आपको बस आगे किसी ने बोला कि एक Audit करनी है, इतनी टाइम लिमिट है और आप ये ये चीज़ कर सकते हो, इससे ज़्यादा आप कुछ नहीं कर सकते हो, कि आप प्लान बनाने बैठ जाओगे? आप पहले ये तो देखोगे किस तरह का बिजनेस है, क्या काम है। अब ये नॉलेज ऑफ क्लाइंट्स बिजनेस में क्या क्या एस्पेक्ट कवर होते हैं ना, ये हम आगे पढ़ेंगे। बट एज अभी हम ओवरव्यू ले रहे हैं तो हमें इतना समझना है कि हमें प्लान बनाने के लिए नॉलेज तो होनी चाहिए क्लाइंट के बिजनेस की, जो बहुत ऑब्वियस है, ये मतलब ऐसा रट्टा मारने वाली चीज़ ही नहीं है, ये बहुत ऑब्वियस सी चीज़ है। Plans should be further developed and revised as necessary during the course of the audit. अब आपको पता चल गया कि क्लाइंट का बिजनेस क्या है, आपको स्कोप, टाइमिंग, डायरेक्शन सब पता चल गई, आपने Audit प्लान कर। अब जब आप Audit प्रोसीजर्स परफॉर्म कर रहे हो तब आपको पता चला इस पर्टिकुलर एरिया में कोई तो प्रॉब्लम है, यहाँ पे कोई मिस स्टेटमेंट आ रही है, कुछ इशू हो रहा है। तब भी क्या आप जो पहले सोच के आए थे ऊपर ऊपर से ये ये चेक करना है वही करोगे? नहीं, आप अपने प्लान को डेवलप करोगे, आप उसे रिवाइज करोगे और जैसे कोर्स ऑफ Audit, मतलब Audit में आपकी जो भी सर्कमस्टांसेस आ रहे हैं, जो आपको दिख रही है सिचुएशन, उसके बेसिस पे आप फर्दर डेवलप करते रहोगे और रिवाइज करते रहोगे अपने प्लान्स को, ताकि एट लास्ट आपको एक सही रिजल्ट मिले। तो इन शॉर्ट हमें क्या तीन चीज़ें ध्यान में रखनी है कि हमारा प्लान इफेक्टिव हो, एफिशिएंट हो, टाइमली मैनर में हो, based on knowledge of clients business हो, plan should be further developed and revise. ऐसा प्लान ना हो कि आप उसको रिवाइज ही नहीं कर पा रहे हो। चलो आगे बढ़ते हैं। ये जो बॉक्स दिया है ना, इसमें ये एक्सप्लेन किया कि हमने चैप्टर वन में क्या पढ़ा है। फॉर एग्जांपल मैं आपको फर्स्ट पैराग्राफ की एक दो चीज़ें दिखा देती हूँ। आपने अभी तक बाय नाउ आपने अभी तक बेसिक नेचर ऑफ Audit क्या होती है ये समझ लिया है, तो ऑब्जेक्टिव ऑफ Audit समझ लिया है, Audit करना एक लॉजिकल और सिस्टमेटिक प्रोसेस होती है, हमें ये भी समझ आ गया है। लाइकवाइज इस पूरे पैराग्राफ में वो चीज़ें शॉर्ट फॉर्म में बताई गई है, ओवरव्यू दिया गया है कि आपने अभी प्रीवियस चैप्टर में ये ये चीज़ें पढ़ी है। तो अब हम स्टार्ट करने वाले हैं with auditor's responsibility to plan and audit of financial statement. तो जैसा कि अभी हम SA 200 पढ़ के आए हैं चैप्टर वन में, यहाँ हम पढ़ने वाले हैं SA 300 planning and audit of financial statement. ये जो एसे के नाम के बाद बोल्ड लेटर्स में एक हेडिंग सी लिखी हुई है ना, ये एसे का नाम है, आपको एज इट इज़ यही लिख के आना है। SA 300 planning and audit of financial statement. It deals with auditor's responsibility to plan and audit of financial statement. It states that objective of the auditor is to plan the audit so that it will be performed in an effective manner. Basically, आप इस एक पर्टिकुलर एसे के अंदर ये पढ़ने वाले हो कि ऑडिटर की क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वाइल प्लानिंग एन Audit और उसकी क्या ऑब्जेक्टिव होती है। ऑब्जेक्टिव ये होता है कि जब आप Audit प्लान कर रहे हो तो वो इस तरह से हो और इस तरह से परफॉर्म हो कि वो इफेक्टिव हो।
तो हम SA 300 के अंदर ये ये चीज़ें पढ़ने वाले हैं। Why planning and audit is necessary, its benefits. अब ऑब्वियस सी बात है, आप कोई चीज़ क्यों करोगे, उससे आपको बेनिफिट मिल रहा होगा तभी। अगेन जो हमने ऊपर एक लाइन पढ़ी थी ना इफेक्टिव, उसी पे planning and audit is necessary to carry out it effectively in a timely manner. Effective होना ज़रूरी है, साथ में टाइम में ख़त्म होना भी ज़रूरी है। Besides ensuring compliance with professional standards, it helps in performing audit engagement effectively. अब सिर्फ आउटकम नहीं चाहिए या सिर्फ टाइमली मैनर पे नहीं चाहिए, हमें ये भी चेक करना है जो आउटकम हमारा टाइमली मैनर पे आया है क्या उसको हम कंप्लाई कर रहे हैं प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स के साथ। पता चला आपने टाइम रहते सारे प्रोसीजर परफॉर्म कर दिए, आपको रिजल्ट भी मिल गया, पर वो प्रोसीजर एज पर स्टैंडर्ड्स है ही नहीं, तो वो आपकी Audit सही नहीं कहलाएगी। Planning and audit is necessary to carry out it effectively in a timely manner. Besides ensuring compliance with professional standards, it helps in performing audit engagement effectively. अब प्लानिंग करने से क्या होता है आपने ये समझ लिया। अब हम समझेंगे एडिक्वेट प्लानिंग। एडिक्वेट प्लानिंग मतलब बहुत अच्छी प्लानिंग, अच्छी तरह से सोच समझ के बनाई गई प्लानिंग के क्या बेनिफिट्स होते हैं। आपने ना एकदम ऐसा फुल प्रूफ एकदम परफेक्ट प्लान बनाया है तो ऑब्वियस सी बात है उससे बेनिफिट्स तो आपको मिलेंगे ही। सबसे पहला, helping the auditor to devote appropriate attention to the important areas of the audit. अब जब आपको क्लाइंट के बिजनेस की नॉलेज होगी, आप उसके बेसिस पे अपनी प्लानिंग करोगे Audit की, तो ऑब्वियस सी बात है आप इस चीज़ का ध्यान रखोगे कि इस पर्टिकुलर कंपनी का काम ये है तो हमें ये पर्टिकुलर सेक्शन तो यहाँ का चेक करना ही है और बहुत अच्छे तरीके से करना है। फॉर एग्ज़ाम्पल, कोई बिजनेस है जो पूरा कैश पे ही डील करता है, उनका बैंक का काम बहुत कम है, सिर्फ कैश ही कैश का काम है, तो आपको यहाँ पे अप्रोप्रिएट अटेंशन कहाँ डिवोट करनी है, कैश के सेक्शन पे। लाइकवाइज कोई फर्म है जिसका पूरा काम ऑनलाइन है, आप वहाँ पे कहाँ अपना ध्यान दोगे, बैंक स्टेटमेंट चेक करोगे। सो सबसे पहले एक प्रॉपर परफेक्ट प्लानिंग हेल्प करती है ऑडिटर को to devote appropriate attention to important areas. अब जब आप एक अप्रोप्रिएट अटेंशन कर डिवोट कर रहे हो इम्पॉर्टेंट एरियाज में, तो आपको ये एक और हेल्प मिल जाएगी, आप बहुत ईजिली आइडेंटिफाई कर पाओगे और अगर आइडेंटिफाई कर लोगे तो रिजॉल्व भी कर पाओगे पोटेंशियल प्रॉब्लम्स को। जितने अच्छे से अटेंशन दोगे उतने अच्छी तरीके से आपको प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करते बनेगा, और प्रॉब्लम्स आइडेंटिफाई होगी तो ऑब्वियस सी बात है रिजॉल्व भी होगी।
Helping the auditor properly organize and manage the audit engagement so that it is performed in effective and efficient manner. Again ये तो चैप्टर के स्टार्ट होने के बाद से तीसरे या चौथे बार रिपीट कर दिया है एक ही चीज़ को। आप ऑब्वियस सी बात है, आप प्लानिंग ही इसीलिए तो कर रहे हो ताकि आप प्रॉपरली ऑर्गेनाइज कर पाओ, आप मैनेज कर पाओ। आप इसलिए थोड़ी प्लानिंग कर रहे हो कि आप मैनेज ही नहीं कर पा रहे हो, कुछ भी कुछ भी होए जा रहा है। प्लानिंग करने का मोटिव ही ये है ना कि आप प्रॉपरली ऑर्गेनाइज और मैनेज कर पाओ और इस तरीके से करो कि वो इफेक्टिव और एफिशिएंट हो। अब आपकी प्लानिंग ही ऐसी है तो आपको ये बेनिफिट तो मिलेगा ही ना। Assisting in the selection of engagement team members with appropriate level of capabilities and competence to respond to anticipated risks and the proper assignment of work to them. यहाँ पे जो ये लिखा है ना एंगेजमेंट टीम मेंबर, अभी चैप्टर वन में हमने पढ़ा था एंगेजमेंट मतलब क्या होता है, जो ऑडिटर और क्लाइंट के बीच में कॉन्ट्रैक्ट होता है उसे हम Audit एंगेजमेंट बोलते हैं। इस एंगेजमेंट को परफॉर्म करने के लिए जो टीम बनती है, फॉर एग्जांपल मान लो एक सीए जा रहा है, उस सीए का एक एम्प्लॉय जा रहा है और साथ में दो आर्टिकल्स भी जा रहे हैं, तो ये लोग मिलके बने एंगेजमेंट टीम मेंबर्स। तो प्लानिंग हमें असिस्ट करती है इन एंगेजमेंट टीम मेंबर्स को सिलेक्ट करने में with appropriate level of capabilities and competence. अब आप एक पर्टिकुलर सेक्शन ऑफ कंपनी की Audit करने जा रहे हो, फॉर एग्जांपल सबसे ईजी इसमें समझना है इन्वेस्टमेंट कंपनीज। ये ऐसी कंपनी जो शेयर मार्केट में डील करती है या क्रिप्टो मार्केट में डील करती है। क्या ऐसी कंपनी की Audit कोई भी कर सकता है? नहीं, आपको कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत शेयर मार्केट की नॉलेज होनी चाहिए, क्रिप्टो की नॉलेज होनी चाहिए। नॉट एज इन कि आप भी इन्वेस्ट कर पाओ इस लेवल की नॉलेज, बट एक थॉरो नॉलेज होनी चाहिए, समझ होनी चाहिए, ताकि आप ये तो समझ सको कि ये कंपनी जो है ये ढंग से काम कर रही है या नहीं। तो ऐसी कंपनी की Audit के लिए हम जो एंगेजमेंट टीम मेंबर ले जाएँगे, हम चेक करेंगे क्या उसके अंदर ये कैपेबिलिटी है, क्या उसके अंदर ये कॉम्पिटेंस है कि वो ऐसी कंपनी में जाके Audit कर पाए। Level of capabilities and competence to respond to anticipated risk. अब ऑब्वियस सी बात है भाई, कोई सीए फर्म में काम कर रहा है, कोई आर्टिकल बन के बैठा है, कोई सीए बन के बैठा है, तो वो खुद में इतना कैपेबल और कॉम्पिटेंट है तब तो वहाँ पे बैठा है ना। पर ज़रूरी थोड़ी है हर एक इंसान हर सेक्शन के फर्म्स, हर सेक्शन की इंडस्ट्री की Audit कर पाए। तो हमें ऐसे लोग चाहिए जो कैपेबल और कॉम्पिटेंट हो to respond to anticipated risk. जिस फर्म की Audit करने जा रहे हैं उसके लायक हो, उसकी Audit के लिए कैपेबल और कॉम्पिटेंट हो। एंड ऑब्वियस सी बात है, आपने एंगेजमेंट टीम सिलेक्ट कर ली, आपने मेंबर्स अपॉइंट कर लिए, now proper assignment of work to them. ऐसे थोड़ी करोगे दो आर्टिकल्स बुला लिए, एक एम्प्लॉय बुला लिया और ले जाके बस उनको बोल दिया चलो Audit शुरू करो। असाइन भी तो करोगे काम कि तुम ये काम करो, तुम वो काम करो।
Facilitating the direction and supervision of engagement team members in the review of their work. अब आप अपनी प्लानिंग में ये डिसाइड कर रहे हो कि आपको कौन लोग ले जाने हैं, कौन उसके लिए कैपेबल होंगे, तो आप ये भी प्लान करोगे कि कैसे उनके काम को चेक किया जाए, किस डायरेक्शन पे किससे कैसा काम कराना चाहिए और कैसे उसे सुपरवाइज करना चाहिए। सो अगेन अगर आपने ये चीज़ प्लान की है तो आपको इसका फैसिलिटेट तो होएगा ही ना। Assisting where applicable in coordination of work done by others such as experts. अब मान लो कोई कंपनी है जिसको सी एस की ज़रूरत है, जिसको सी एम ए की ज़रूरत है, उन्होंने सी एस और सी एम ए को एम्प्लॉय किया हुआ, तो जब आप Audit करने जाते हो आप सारी चीज़ें चेक करते हो ना, तो आपकी प्लानिंग ऐसी होनी चाहिए कि आप जो ये एक्सपर्ट्स वहाँ काम कर रहे हैं इनके साथ अच्छी तरह से कोऑर्डिनेट कर सको। अब मान लो सी एस और सी एम ए का वर्किंग आवर्स है नौ से बारह, बस सुबह नौ से दोपहर बारह। अब आप बोलोगे नहीं मैं तो दो बजे ऑफिस आई हूँ तो मुझे अब तुम दो बजे बुला के दो सी एस सी एम ए को, ऐसे नहीं होता। आपको प्लानिंग इस बेसिस में करनी है कि आप प्रॉपर कोऑर्डिनेशन कर पाओ। इसीलिए तो कहा ना कि क्लाइंट के बिजनेस की नॉलेज होनी चाहिए। Therefore, planning and audit ensures that audit risk is reduced to an acceptably low level. अब जब आप प्रॉपर प्लानिंग के साथ काम करने जा रहे हो तो ऑब्वियस सी बात है आपका रिस्क लो तो हो ही जाएगा। When audit work is adequately and properly planned, it reduces the risk of inappropriate opinion by the auditor. अब कोई प्लानिंग ही नहीं है, ऐसे ही उठ के कुछ भी जाके प्रोसीजर परफॉर्म कर दिया तो ज़रूरी थोड़ी है ओपिनियन सही हो, पर आप प्रॉपर प्लानिंग के साथ गए हो, आप एडिक्वेट प्लानिंग के साथ गए हो, तो आप एक अप्रोप्रिएट, एक अच्छा ओपिनियन वहाँ पे प्रेजेंट कर पाओगे, एक सच्चा ओपिनियन। तो let's revise once audit planning की बेनिफिट्स। पहला, ये हेल्प करता है to devote appropriate attention to important areas, जिससे हम कर पाते हैं अच्छी तरह से identify and resolve potential problem. It helps to properly organize and manage the audit engagement so that it is performed in an effective and efficient manner. It assists in the selection of engagement team members with capabilities, competence to respond to anticipated risk and proper assignment of work to them, facilitating the direction and supervision of engagement team members, assisting where applicable in coordination of work done by others such as experts. So I hope this is clear. एक बार यहाँ से भी छोटा सा रिवीजन कर ही लेते हैं। बेनिफिट्स ऑफ प्लानिंग क्या क्या पढ़ा अभी हमने। Appropriate attention to important areas, identify and resolve potential problems, effective and efficient audit, selection of team members, direction and supervision of team and review of work, coordination with other auditors and experts. अब तो इसको भूलने की कोई गुंजाइश ही नहीं है।
Nature of audit planning, a continuous and iterative process. तो अभी हमने बेनिफिट्स पढ़ लिया है, अब हम नेचर पढ़ेंगे Audit Planning का। A continuous and iterative process. Continuous का तो मतलब हमें पता ही है, बिना रुके कोई प्रोसेस चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, that is continuous. Iterative का मतलब होता है रिपीटिशन, मेकिंग रिपीटिशन। हमारी प्लानिंग कंटिन्यूस होती है, हमारी प्लानिंग रुकती नहीं है। इटरेटिव होती है, एक ही कोई प्लान की हुई चीज़ आप बार बार रिपीट भी करते हो जब सर्कमस्टेंसेस आपको अलाउ करें। Planning is not a discrete phase of an audit but rather a continual and iterative process. Discrete का मतलब होता है सेपरेट। Planning Audit से कुछ अलग नहीं है, Audit का ही पार्ट है प्लानिंग, जो कि कंटिन्यूस होती है, इटरेटिव होती है। That often begins shortly after the completion of the previous audit. That often begins shortly after और in connection with. For example, आपने 2023 की Audit कर ली, ठीक है, किसी कंपनी की, तो ये Audit जिस दिन कंप्लीट होगी ना, उसी के जस्ट अगले दिन से आपकी नेक्स्ट ईयर के Audit की प्लानिंग स्टार्ट हो जाएगी। It often begin shortly after और इन कनेक्शन विद। मान लो आपने 2023 की Audit की, आपको एक फ्रॉड मिला, आपको कुछ चीज़ें मिली कि अरे यार यहाँ पे तो कुछ मिस्टेक हो रही है, यहाँ पे फ्रॉड होने की संभावना है, तो उसके कनेक्शन में आप जब नेक्स्ट ईयर की Audit प्लान करोगे तो इस चीज़ को ध्यान रखोगे। इसीलिए बोला है ऑफन बिगिंस शॉर्टली आफ्टर और in connection with the completion of previous audit and continuous until the completion of current audit engagement. अब मान लो आपने 2023 की Audit ख़त्म की, फिर आपने स्टार्ट की 2024 की Audit, तो इसकी प्लानिंग तब तक चलती रहेगी जब तक वो कंप्लीट नहीं हो जाता एंगेजमेंट आपका। Planning however includes consideration of the timing of certain activities and audit procedures that need to be completed prior to the performance of further audit procedures. अब देखो यहाँ पे वर्ड क्या लिखा है, फर्दर Audit प्रोसीजर, मतलब आपने कोई तो पर्टिकुलर Audit प्रोसीजर्स प्लान किए कि हमें ये ये तो परफॉर्म करनी है, इसके अलावा फर्दर हमें और भी परफॉर्म करनी है। तो हमें प्लानिंग करते वक्त ना ऐसी Audit प्रोसीजर्स का ध्यान रखना चाहिए जो कि हमें कंप्लीट करनी है before performing further audit procedures. वही लिखा है, planning however includes consideration of the timing of certain activities and audit procedures that need to be completed. ऐसी Audit प्रोसीजर जो कंप्लीट हो जानी चाहिए prior to the performance of further audit procedure. For example, planning includes the need to consider prior to the auditors identification and assessment of risk of material misstatement. अब आगे हम जब भी पढ़ेंगे ना रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट, तो उसको बोलेंगे रोमम, अगर मैंने कभी भी कुछ पढ़ाते हुए बोला रोमम तो समझ जाना है I am talking about risk of material misstatement. तो एग्जाम्पल में हमें बोल रहा है ना, हमें क्या चीज़ कंसिडर करनी है। Audit में हमारा मेन काम क्या है, हमें एक ओपिनियन देना है। ओपिनियन क्या बेसिस पे देना है कि क्या कोई रिस्क है, क्या कोई फ्रॉड है, या सब सही चल रहा है। तो prior to auditors identification and assessment of the risk of material misstatement, हमें कुछ मैटर्स हैं जिनका ध्यान रखना होगा, जैसे कि the analytical procedures to be applied as risk assessment procedures. Risk को चेक करने के लिए ऐसी कौन सी प्रोसीजर है जो हम अप्लाई करेंगे। अब ऐसा तो नहीं है आप चले गए और कोई भी प्रोसीजर परफॉर्म कर दी, एक पर्टिकुलर रिस्क को चेक करने के लिए एक पर्टिकुलर प्रोसीजर ही तो होगी। अब जब आप आगे पढ़ोगे ना तो एक चीज़ को चेक करने की दस प्रोसीजर्स होती हैं, तो आप क्या दसों परफॉर्म करने बैठ जाओगे? नहीं, आप कोई एक या दो चीज़ एक फिक्स करोगे कि हमें ये परफॉर्म करनी है। तो पहला, such matters as the analytical procedures to be applied as risk assessment procedure. फिर उसकी परफॉर्मेंस को भी देखेंगे कि परफॉर्म हो भी रहा है कि नहीं, the performance of other risk assessment procedures, obtaining a general understanding of the legal and regulatory framework applicable to the entity and how entity is complying with that framework. अब आप किसी फर्म की रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट को आइडेंटिफाई और एसेस कैसे करोगे? अब गलती तो किसी भी प्रकार की हो सकती है, एज अ बिजनेस तो आप चेक करोगे ही, पर आप ये भी चेक करोगे ना कि उसके ऊपर कौन-कौन सी लीगल और रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है जो लागू हो रही है और क्या उसे कंप्लाई किया जा रहा है। चलो मान लो ये फाइनेंशियल टर्म में नहीं आता, पर फिर भी अगर ये कंप्लाई नहीं किया जा रहा होगा, आप कोई लॉ तोड़ रहे होगे तो कल को पेनाल्टी लगेगी, कल को केस होगा, केस लड़ने के लिए पैसे दोगे तो कहीं ना कहीं वो आपके फाइनेंशियल टर्म्स को अफेक्ट कर रहा है। तो हमें इस चीज़ की भी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। फिर अभी हमने क्या पढ़ा ऊपर कि हमें ये जो मैटर्स है इसको किससे पहले ध्यान रखना है, prior to the auditors identification and assessment of risk of material misstatement. अब वो मिस स्टेटमेंट मटेरियल है कि नहीं वो कैसे पता चलेगा? The determination of materiality, आपको ये तो पता होना चाहिए कि आपका मटेरियल अमाउंट क्या है। The involvement of experts, क्या आपको एक्सपर्ट इन्वॉल्व करने की ज़रूरत है या आप खुद में सब चीज़ देख सकते हो। तो ये बहुत ही लॉजिकल चीज़ लिखी है कि prior to auditors identification and assessment of ROMM हमें कुछ मैटर्स का ध्यान रखना होगा। That is first the analytical procedures to be applied as risk assessment procedures, performance of risk assessment procedures, obtaining a general understanding of legal and regulatory framework और उनका compliance, the determination of materiality and the involvement of experts.
I hope you all are clear with this. और जब आप आगे आप क्वेश्चन आंसर सॉल्व करोगे, केस स्टडी सॉल्व करोगे ना, तो ऐसा क्वेश्चन आएगा जिसमें आपको एग्जैक्ट ये सारी चीज़ें लिखनी होंगी। तो अगर इनको एक्सप्लेन करते वक्त मैं किसी एक पर्टिकुलर वर्ड पे, किसी चीज़ पे अलग से जोर दे रही हूँ, आपको बार बार रिपीट करके उन चीज़ों को बोल रही हूँ याद करने, तो आप उनको करो, क्योंकि ये कीवर्ड्स लिखना होता है एग्ज़ाम में। अभी हमने ऊपर पढ़ा ना the analytical procedures to be applied as risk assessment procedure. Now let's understand कि ये रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर्स क्या होते हैं। आप अगर बहुत सारे Audit प्रोसीजर परफॉर्म कर रहे हो तो ज़रूरी नहीं है कि वो हर प्रोसीजर रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर हो। तो जैसे कि हमने रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट के लिए एक नाम रखा ना, रोमम। मैं कहीं भी रोमम बोलूँगी तो आपको समझ जाना है, I am talking about risk of material misstatement. Likewise हम रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर के लिए भी रखते हैं रैप। और ये ना सिर्फ पढ़ने और समझने के लिए है। आप याद करते वक्त भी इसको ऐसे याद कर सकते हो कि रैप और audit procedures and this that that ऐसा करके। लेकिन लिखने जब जाओगे एग्जाम में, लिखते वक्त आपको फुल फॉर्म में लिखना है, हर चीज़ पूरा करेक्ट एज इट इज़ लिखना है। So risk assessment procedures are audit procedures performed to obtain, her audit procedure नहीं, वो particular audit procedure which are performed to obtain an understanding of the entity and its environment. ऐसे Audit प्रोसीजर जो परफॉर्म किए जा रहे हैं to obtain an understanding of entity और उसके environment, including the entity's internal control, उसका इंटरनल कंट्रोल सिस्टम कैसा है, to identify and assess the ROMM whether due to fraud or error at the financial statement and assertion levels. जब हम कोई Audit प्रोसीजर परफॉर्म करते हैं जिससे हमें अंडरस्टैंडिंग मिले एंटिटी की, उसके एनवायरनमेंट की, उसके इंटरनल कंट्रोल की, ताकि हम आइडेंटिफाई और असेस कर पाए रोमम को, क्या वो किसी, और अगर रोमम है तो क्या वो किसी फ्रॉड की वजह से और एरर की वजह से at financial statement, obviously financial statement में कोई रोमम है क्या, हम यही चेक करेंगे। And assertion levels, assertion level का मतलब होता है the level at which statements are presented as completely true. मतलब मैनेजमेंट जैसे आपके पास फॉर्मली एसर्ट कर रही है, बोल रही है कि ये जो स्टेटमेंट है ये करेक्ट है, so we call this at the assertion level, एक लेवल पे ये करेक्ट है। आई होप आपको अच्छी तरह से समझ आ गया है कि रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर्स क्या होती हैं।
अब जैसा कि रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर्स में हमें क्या चीज़ की अंडरस्टैंडिंग चाहिए होती है, हमें क्या आइडेंटिफाई करना होता है, एंटिटी, उसकी एनवायरनमेंट, उसका internal control. Therefore planning includes consideration of matters such as obtaining knowledge about legal framework in which the entity is operating. अब ऑब्वियस सी बात है ना, आपको एंटिटी और उसके एनवायरनमेंट की अंडरस्टैंडिंग चाहिए, उसके इंटरनल कंट्रोल की अंडरस्टैंडिंग चाहिए, तो आप उसके लीगल फ्रेमवर्क भी तो समझोगे। फॉर एग्जांपल, आपको किसी कंपनी की Audit करनी है तो आपको कंपनी लॉ की जानकारी होनी चाहिए, या आपको किसी टेलीकॉम कंपनी, बैंक, इनकी Audit करनी है तो आपको TRAI, telecom regulatory authority of India, या बैंक के लिए RBI, reserve bank of India, इन सब की जानकारी होनी चाहिए, इन सब के एक्ट की इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। सो हम planning में लीगल फ्रेमवर्क के बारे में भी पढ़ेंगे, पढ़ेंगे नहीं मतलब planning करते वक्त हम समझेंगे वही जो हमने ऊपर पढ़ा। Then planning also includes need to consider determination of materiality of significant matters. It also involves considering whether experts need to be involved, taking into account complexity of business. Further, it also involves considering need to perform risk assessment procedures for identifying and assessing the risk of material misstatement. तो ये एक थॉरो रिवीजन था जो हमने ऊपर ये कुछ पॉइंट्स पढ़े, इनको पैराग्राफ में यहाँ पे लिख दिया है with some examples. Involvement of key engagement team members in planning audit. जब हम planning कर रहे हो ना Audit की और हमने एंगेजमेंट टीम अपनी तैयार कर ली है, तो हमें आगे की अपनी जो भी planning है उसमें एंगेजमेंट टीम को इंक्लूड करना चाहिए। जो हम डिस्कशन कर रहे हैं उसमें इंक्लूड करना चाहिए। इससे पहला तो उन्हें इंटरेस्ट आता है, उनको लगता है कि हमसे भी पूछी जा रही है चीज़ें, तो वो और ज़्यादा अपनी अटेंशन देते हैं काम पे। दूसरा, उन्हें एक्सपीरियंस मिलता है, उनकी जो इनसाइट है, जो एक्सपीरियंस है, उसके बेसिस पे भी हम planning परफॉर्म करते हैं, जिससे हमारी planning की इफ़ेक्टिवनेस और एफिशिएंसी बढ़ती है। अब मान लो एक आर्टिकल है जिसने पहले एक फर्म में काम किया, फिर उसने ट्रांसफ़र ले लिया, अब वो दूसरी फर्म में गया है। तो जब वो अपनी पहली फर्म में था ना, उसने एक टेलीकॉम कंपनी की Audit की, और जब वो यहाँ आया तो अब इसकी कंपनी को भी एक टेलीकॉम कंपनी की Audit मिल गई, और ये भी उन उस एंगेजमेंट टीम का पार्ट बना जो उस टेलीकॉम कंपनी की Audit करने जा रहा है। तो क्या ये अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकता है planning में? हाँ बिल्कुल, उसकी इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। ये बता सकता है कि हमने वहाँ पे Audit करते वक्त ये ये मिस्टेक्स की थी, हमें इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए अगर हम टेलीकॉम कंपनी की Audit करने जा रहे हैं। तो इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए कि एंगेजमेंट टीम मेंबर्स का planning करते वक्त।
Discussion of elements of planning with entities management, ये कोई कंपल्शन नहीं है। द ऑडिटर मे डिसाइड, जहाँ पे ये मे वर्ड लिखा होता है ना, इसका मतलब कर भी सकते हो और नहीं भी, कोई कंपल्शन नहीं है। अगर ऑडिटर चाहे तो वो मैनेजमेंट के साथ डिस्कशन कर सकता है ताकि जब वो कंडक्ट करे अपनी Audit एंगेजमेंट को तो वो अच्छी तरह से कंडक्ट हो पाए, अच्छी तरह से मैनेज हो पाए। अब आपने मैनेजमेंट को बताया ही नहीं है हम दस बजे आ रहे हैं आपके ऑफिस, आप बस चल दिए, तो ज़रूरी थोड़ी है आपको जाते ही सारी इन्फॉर्मेशन, सब जो भी स्टेटमेंट चाहिए सब मिल जाए। आपने पहले से इन्फॉर्म कर दिया हम इतने बजे आएंगे और सबसे पहले हम इस प्रोसेस से स्टार्ट कर रहे हैं, तो हमें ये ये डॉक्यूमेंट चाहिए, तो क्या वो अवेलेबल होगा, क्या आपको वो हेल्प करेगा? करेगा। सो इसमें बस ये चीज़ एक्सप्लेन की है, ये ऐसे कुछ लर्न करने का नहीं है इसमें। Planning process, elements of planning, क्या क्या एलिमेंट होते हैं प्लानिंग के? दो element, preliminary engagement activities and planning activities. तो चलो let us understand preliminary engagement activities. Preliminary engagement activity का मतलब होता है ना, पहले से कोई एंगेजमेंट एक्टिविटी आपने उस कंपनी, उस फर्म के साथ परफॉर्म की हुई है। लाइक फॉर एग्जांपल पिछले साल भी उसकी Audit आपने की है, तो वो होती है प्रीलिमिनरी एंगेजमेंट एक्टिविटीज़। तो प्रीलिमिनरी एंगेजमेंट एक्टिविटी में हम बेसिकली क्या चेक करते हैं, हम परफॉर्म करते हैं procedures regarding the continuance of client relationship. क्या हमें क्लाइंट रिलेशनशिप कंटिन्यू करनी चाहिए, क्या एथिकल रिक्वायरमेंट्स के साथ कंप्लाई कर रही है firm, including independence, establishing and understanding of terms of engagement. जब भी हम प्रीलिमिनरी एंगेजमेंट की बात कर रहे होते हैं ना, that time auditor considers whether relationship with the client should be continued और whether ethical requirements including independence continued to be complied with. It includes performing procedures regarding the continuance of client relationship. आप प्रोसीजर्स परफॉर्म करो और चेक करो क्या इस क्लाइंट के साथ अभी भी काम करना चाहिए, और अगर करना चाहिए तो क्या जो टर्म्स में पिछली बार किया था उसी टर्म्स में करना चाहिए। Evaluating compliance with ethical requirements including independence, establishing an understanding of terms of engagement. तो अभी इसको डीप में नहीं समझते हैं क्योंकि हमें नीचे अभी सब चीज़ समझनी है। Preliminary engagement activities include the following: performing procedures regarding the continuance of client relationship and audit engagement, acceptance and continuance of client relationship and audit engagement. हम ऐसे प्रोसीजर्स परफॉर्म करेंगे जिससे हमें ये पता चले कि क्या हमें क्लाइंट के साथ जो रिलेशनशिप थी वो कंटिन्यू करनी चाहिए, क्या हमारा Audit एंगेजमेंट कंटिन्यू करना चाहिए। It should be ensured that Appropriate procedures regarding the acceptance and continuance of client relationship and audit engagement have been followed and the conclusions reached in this regard are appropriate. सबसे पहले तो हमें planning करते वक्त ये इंश्योर करना है कि क्या हमने अप्रोप्रिएट प्रोसीजर परफॉर्म किया है regarding continuance of client relationship and audit engagement, और क्या हमने फॉलो किए हैं, कंक्लूजन्स पे पहुँचे हैं इन रिगार्ड टू this जो अप्रोप्रिएट हो। The firm should obtain information considered necessary in the circumstances before accepting an engagement with a new client, when deciding whether to continue an existing engagement and when considering acceptance of new engagement with an existing client. आपको ना कुछ necessary information obtain कर ही लेने चाहिए before accepting engagement with new client. किसी नए क्लाइंट के साथ काम स्टार्ट करने से पहले ना कुछ पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन आपको लेनी होगी, और अगर आप अपने एग्जिस्टिंग क्लाइंट के साथ एग्जिस्टिंग एंगेजमेंट कंटिन्यू करने वाले हो तब भी आपको वो कुछ इन्फॉर्मेशन चेक करनी होंगी, और जब आप एग्जिस्टिंग क्लाइंट के साथ कोई न्यू एंगेजमेंट परफॉर्म करने वाले हो तब भी। अब वो क्या इन्फॉर्मेशन है, वो क्या मैटर्स है जो इन तीनों केस में आपको चेक करनी ही चाहिए। Matters such as integrity of principal owners and key management. क्या जो कंपनी के ओनर्स हैं वो ऑनेस्ट है, जो की मैनेजमेंट है वो ऑनेस्ट है, वो इंटीग्रिटी के साथ काम करने वाले हैं। Second, competence of engagement team to perform the audit engagement. क्या आपके पास ऐसी एंगेजमेंट टीम है, ऐसे मेंबर्स हैं जो उतने कॉम्पिटेंट हैं कि उस पर्टिकुलर फर्म की Audit परफॉर्म कर पाए? अब आपके पास ऐसे लोग ही नहीं हैं जिनको टेलीकॉम कंपनी की कोई नॉलेज है, आप कर सकते हो क्या Audit? नहीं। And implications of matters that have arisen during current and previous audit engagement may need to be considered. आप अभी जो Audit परफॉर्म कर रहे हो या पहले कभी जो Audit परफॉर्म की है उसके बेसिस पे आपको अगर कोई इन्फॉर्मेशन मिली है तो आप वो भी कंसिडर करते चलोगे साथ में। तो सबसे पहले हम क्या चेक करेंगे? Integrity of principal owners and key management. फिर हम चेक करेंगे कि हमारे पास कॉम्पिटेंट एंगेजमेंट टीम है, और फिर हम इम्प्लीकेशंस भी चेक करेंगे उन मैटर्स का जो अराइज हुए हैं ड्यूरिंग करंट और previous audit engagement. Besides, in case of initial engagement, communication with predecessor auditor should be made where there has been a change of auditors. Initial engagement मतलब नया एंगेजमेंट। अगर आप किसी नए एंगेजमेंट को परफॉर्म करने वाले हैं, मतलब आपसे पहले कोई दूसरा ऑडिटर था वहाँ, that is predecessor auditor, पहला ऑडिटर आपसे पहले जो था, आप उससे कंसल्ट करेंगे, आप उससे इंफॉर्मेशन लेंगे।
Evaluating compliance with ethical requirements including independence. अब ये ना हम लोग अपनी नेक्स्ट क्लास में पढ़ते हैं। ओके, आज के लिए इतना ही। Thank you everyone, all the best. अगर कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हो। I will try my level best to clear all your doubts. और हाँ, अगर कम्युनिकेशन के लिए आपको कोई चैनल चाहिए लाइक टेलीग्राम और Instagram तो मुझे बताओ। Thank you.